मक्सी में 50 प्रतिशत बसें अब बस स्टैंड पर ना आते हुए सीधे बाईपास से निकल रही हैं। इससे यात्रियों को खासी परेशानी उठानी पड़ रही है। बस चालक यात्रियों को बाईपास पर ही उतार देते हैं, जिससे तीन किलोमीटर तक पैदल चलकर मक्सी पहुंचना पड़ रहा है। बस चालकों का कहना है कि मक्सी की सड़क पर गड्ढे होने से वे बस को बाहर से ही ले जा रहे हैं।
मक्सी नगर के मध्य बस स्टैंड स्थित है, लेकिन बायपास से सीधे बसें निकलने से जहां यात्री परेशान होते हैं, वहीं पर बस वाले यह शिकायत करते पाए जा रहे हैं कि मक्सी के मध्य निकलने वाली सड़क पर बड़े बड़े गड्ढे हैं, जिससे गाड़ी में टूट फूट होती है, इसलिए वे मक्सी नहीं जाएंगे। मजबूरन यात्रियों को बाईपास पर ही उतरना पड़ता है। मक्सी आने के लिए दोनों और दो किलोमीटर पैदल जाना पड़ता है। इस प्रकार मक्सी रेलवे का जंक्शन है, लेकिन बाईपास के साइड में स्टेशन के पास झोंक कर रोड पर किसी प्रकार का अप्रोच रोड नहीं दिया गया है, जिससे कि वाहनों द्वारा साइड लेने रोड से होकर बाईपास पर सवारी उतारी जा सके और ले जाई जा सके, जहां से बसों का लिंक एवं आवागमन भी बना रहे। लेकिन झोंकर बाईपास के आजू बाजू साइड लेने रोड न होने से एक नई समस्या पैदा हो गई है। मक्सी जंक्शन पर उतरने वाली सवारियां मक्सी बस स्टैंड पर आकर बसों का रास्ता देखती रहती हैं और बसें सीधे बाईपास से गुजर जाती हैं। लोग परेशान होकर दो से तीन किलोमीटर पैदल जाते हैं, तब जाकर कनासिया नाका या फिर जलालपुरा चौकी पर बसें पकड़ी जा सकती हैं। मक्सी नगर जैन तीर्थ होने के साथ साथ रेलवे का जंक्शन और औद्योगिक क्षेत्र होने के बाद भी पिछड़ा नजर आता है।